जैश किशना राधी राधे हेलो एवरीवन कैसे हैं आप लोग हूप आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो गाईज आज है 19 मई और आज है वर्ट सावित्री पूजा जितने भी मेरेड लेडिज मेरा ब्लाग देखती हैं आप सबको वर्ट सावित्री पूजा की डेश सारी सुब कामना है भगवान आपके सुहा को हमेशा अमर रखे कौन को नुम्रत करता है आज की पूजा करता ह प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा सुबा के लगभग 9 सवनों बज रहा हैं और मैं किचन में आ चुकी होना हाथ होके और मैं यहां पर बना रही हूं गुलगुले सच बताओं तो पहले बार गुलगुला बना रही हूं इसके पहले मैंने कभी नहीं बना था बट ममी चैसे बनाती थी तो वैसे वैसे ही मैंने बनाया है बन गया है उधाना परफेक्ट नहीं बना है बट फिर भी बन गया है और इधर मैंने आटे की लोई बना के रखी हैं बहुत सारे क्योंकि मुझे भी बनाना है पूड़ी और गुलगुला से पूजा होने वाला ह ते पूरे घर mı जालू में आचुकी हूं किशन में आचुकी हूं और अभी मैंने पूरी और अुछल-गुलवा बना लिया बस अभी उतना ही बनाई हूं जितना से पूजा हो सकें क्योंकि हस्भंड गुस्ता करें कि तुम बहुत लेट कर रही हो पूजा की समगरी बनानी की बाद अभी मैं आ चुकी हूँ रूम में तयार होने के लिए मैंने नहा के मैक सी पहन लिया था और उसके बाद जो किचन का काम था वो मैंने खतम कर लिया और अभी मैं रूम में आके फटा-फट से स सारी पहन ली हूँ मुझे नहीं नहीं आ रहा था कि कौन से सारी पहन हूँ मैं अपने हस्बेंट से पूछी कौन से सारी पहन हूँ तो बोले जो तुमको समझ मारा वही पहन लो यह वाली सारी मुझाल मारी में सामने ही दी गई तो इसलिए मैंने सोचा के चलवाज यही प हाँ बहुत सारे काम हो जाते हैं सब मैनेज करना पड़ता है इसलिए देर हो जाती है तो अब हम लोग जा रहे हैं पूझा इसी में है और पूरी गूल्गुला जो भी चिज़ए बनाई थी तह पूझा के लिए जो जमान चाहिए वो सब मैंने ले लिया है और ये लोटे में पाने लिये हुए जल लेके और बस अब हम लोग चल रहे हैं ना बाबू सो रही है इस वज़से हम लोग बाबू को नहीं चला है तो गाइज अभी मैं जानी हूँ वर्ब्रेक्ष पूजा करने के लिए हमारे घर से बस थोरी से ही दूड़ी पे है मतलब ये जो आप लोगो सामने रोड दिखरा होगा ना जिस रास्ते से भी मैं जानी हूँ ये रास्ता जहां पे खतम होता है वहीं पे वर्ब्र का बहुत बड़ा सा पेंड है और वहीं पे हम लोग पूजा करने वाले हैं हस्बंड पीछे तो वहीं मैं मोड़ मोड़ के देख रहे हूं बोलने हों कि जल्दी आये ना दूप लग रही है तो वह भी आ रहे हैं चलके नजदीक में ही जाना है ज्यादा दूर नहीं जाना है बस पूजा करेंगे और जल्दी से आ जाएंगे का करें को कैसा फिलिए हैस अधिन दिन के बाद पूझा कर अधा नियुकर तो जयांदा एक अटमी संदीन है और धुसरी मोचा में याय। तो गाइच अभी मैं आ चुके हूं वर्ड्रीक्ष के पास वर्ट जावित्री की पूझा करने के लिए और आज मुझे इतनी खुशी हो रही है कि क्या बताओं इतनी खुशी क्यों हो रही है क्योंकिры जैसे ही मैं वर्विक्ष के पास पहुंची हूँ मैंने देखा कि बहुत सारे सुहागन औरते पहले से ही वर्ट सावित्री की पूजा कर रही है और यह देखे मुझे इतना अच्छा लगाना सच में बहुत ज़्यदा खुशी हुई पिछली साल के पिछली साल मतलब अभी से दो साल पहले जब मैं वर्ट सावित्री की पूजा करने के लिए इस वर्विक्ष के पास आई थी ना कोई नहीं था सिर्फ मैं अकेली थे अकेली ही मैंने पूजा किया था क्योंकि उस टाइम बहुत बारिश हो रही थी बहुत तेश दिश बारिश हो रही थी और पूरा की करें और मैं सबके साथ पूझा करी हूं तो सच में मुझे बहुत हुआ हो तीज आपस लोग को जाता ह। पिछले साल में अपने माइके में थी सावित्री के दिन तो वहां पे ही मैंने पूझा किया था हम चारों लोगों ने साथ में मिलके पूजा किया था मैं ने मेरी ममी ने मेरी बहारीना ने और भावी ने और इस्टे भी वरी खुशी के बात यह थी ना कि हम तीनों लोग प्रेगनन थे मेरा तो एक दम फर्स्ट मांथ ही चल रहा था उस टाइम और ऐस वाल के पास थीं भगवान इतना बड़ा अश्रवात दिये उसके लिए दिल से बहुत-बहुत थाइंगी हो क्योंकि कहीं भी मैं पूजा करने जाती थी ना तो भगवान से बस यहीं प्रे करती थी कि मुझे भी बेबी हो जा और भगवान के क्रिपा से बेबी हो गई अच्छे से और बस आप भगवान का सिर्वार बना रखी गया हमेसा आप लोग और भगवान करें कि जिसको भी बेबी नहीं है और वो बेबी के लिए ट्राइ कर रहा है भगवान उनको भी जल्दी जल्दी बेबी दे और अभी मेरी पूजा कंप्लीट हो चुकी है तो पूजा करके ठक गईगी है जल्दी जल्दी चलागा पूजा होई भगवान के ठीपास अच्छी है जिसके लिए पूजा करी होना वह हमेश्चा चेट चेट रहते रहते हैं लेट हो रहा है तो लेट कर चुकी हो तो गाइज वर्बृक्ष की पूजा करनी की बात अभी हम लोग आ चुके हैं घर और आपने वर की पूजा करने वाली हैं मेरे वर की हालत देखिए गा आप लोग जाई चहरा देखेंगा इनका इनका कितना गुस्ते मैं मुझे कि अब्छा लिए लेट करें अभी बहुत जदा लेटा हुआ है सिर्फ 11 बज रहे हैं तो पूजा कर दें मैंने बोला कि सर्फ 2 मिनिट बैट जाहिए मैं आपकी पूजा कर दूँ कि पूजा करके तो आ चुकी हूँ वर्विक्ष कि कम से कम अपने वर्व की तो पूजा करलो तो यह बोले कि ठीक है दो मिनट बैट रहा हूं जल्दी जल्दोगी करो नहीं तो मैं अभी मैने इनकी पूझा कर दिया है और इनको प्रसाद दे दिया है मैंने और इन्होंने विगाग के पास थी और भुगा के पास थी मुझे लगरा रही हो गी लेकिन बिल्कुल भी नहीं रही थे लुप दा बहुत अच्छी बेबी है एकदम त्यारी समझदार बुडिया है नहीं रोई है नहीं रोई है आरे त्यारोगे आप चले बाइबाई आजो बीड़ोच्या आजो मेरा गया क्यंब ग्राग? म्याप जी कुँशना थे क्यों दगे खां किगा मदाउ़क जी क्या कम measured त्याटी नहीं भींगर है इस नहीं पर गोड़र भींगरगे इस अक पुतोग बीड़ूथ तीका वाल जी जोगता तीका बाभा wcześniej जो अजो दादी को दिगा अब आज तब आज जी तब आजी शत्य जाज़ू जाए झाज झमी तेरा दादेंु को भवा तो प्रons एखे बना मैं फोड़ा आसे प्रोफाइल कृष्टा एख लिए एक बाई जा देख धिजिसे सुमा ए बटा ना उद्दा ना उदा आई इजया ईजया वैबना मेरा नान लान और वोस स्थूलाब 500 से स्थाएं कि लोगद नेंद नगे इसे आ में लं मेरे जा रहे हैं यह खुध दर्मी नहीं नहीं रहे हैं जा मेरा नहीं नहीं न को दर्मीं नहींoras simplest करने मेरा कि एएंद जलेंगा। वा पैंचला दो वेरा नो इन ओ ओ नो ना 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 लेकना मेरा फ्याना मेर यारा मीनेरी बेखोरे चाये चोड़ता सके ना और ना मेरा प्याना मेरा प्याना जोरी है सुक्दा कि नंग चुट चाल लगा, क्यारा कि दोगा लगा क्या उपन्का बूपन्का दोपन्का अजब खुबैया प्राए पिलो जे हुआ लोगा कुभा कुभा भगवान की क्रीपा से बहुत ही अच्छे से पूजा संपन हो चुकी है बट सिर्फ पूजा करने से पेट नहीं भर जाता ना घर में सबके लिए नास्ता भी बनाना है तो मैं आ चुकी हूँ किचन में सबके लिए नास्ता बनाने के लिए सासु मा को मैंने बोला है कि बेबी को सिर्फ 5-10 मिट और पकड़िये मैं जली-जली से सब के लिए नास्ता बना देती हूँ क्योंकि गण में अभी तक कोई भी नास्ता नहीं किया है मेरी पूजा पाट के चकर में आज मैंने धोड़ा सा देर कर दिया है नास्ता बनाने में अक्शुली ना मैंने सोचा था सुबह में ही जब पूजा समंगरी बना रही थी पूड़ी और गुलगुले उसी टेम सब के नास्ता भी बना दूँगी लेकिन हस्बन इतना जदा हडबरा दिये थे बोल रहे थे कि जल्दी पूजा करने चलो नहीं तुम्हें भाग जाओंगा मैं चला जाओंगा तो फिर बाद में मत बोलना इस चकर में मैंने सुझा कर ठीक है पूजा करने भर ही बना लेती हूँ और उसके बाद फिर पूजा करके आऊंगी तो सब के लिए नास्ता बना दूँगी तो अभी मैं पूजा करके आ चुकी हूँ तो सबके लिए फटाफट से नस्ता बना दे रही हूँ क्योंकि सबको भूख भी लगी है बहुत तेज काफी लेट हो गया सुबह के लगवाग सारे 11 बज रहे हैं और पता है क्या हुआ बेवी जब मैं जा रही थी पूजा करने उस टेम पर सो रही थी तो हम लोग बेवी को बेवी की दादा जी के पास और बेवी की बुआ के पास रखके चले गया थे पूजा करने और जब मैं आई पूजा करके तो मैंने देखा कि बेवी जग चुकी है और बेवी अपने बाबा के साथ खेल ड़ी थी थोरा-थोरा रोवो भी रही थी लेकिन बेवी की बुआ और बेवी की बाबा थोरा-थोरा संभाल लिये थे तो अभी मैं फटाफट से सब के लिए नास्ता बना दे रही हूँ, उसके बाद बेवी को फिड कराऊंगे, क्योंकि बेवी सोके उठी है तो बेवी ने फिड नहीं किया है, आज के जो व्लोग है, मैं पे एंड करी हूँ, ये ले जा रही हूँ, मैं पापा जी के लिए नास सुर्जी के लिए पूरी और सबजी, अभी के लिए बस इतना ही बबाद टेक क्यार, जैसर कृष्णा, राधे, राधे, जैहन, जै भारत